नमस्कार दोस्तों, welcome to career education. Career education में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज हम लोग जिस टॉपिक पर बात करेंगे उस टॉपिक का नाम है विभिन्न कृषि क्रांतियाँ। बिल्कुल दोस्तों आप सही सुने, विभिन्न कृषि क्रांतियाँ जो हैं वो किससे संबंधित हैं, इसी टॉपिक पर आज हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। दोस्तों इस टॉपिक से आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट सवाल देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। ओके दोस्तों, चलिए बिना देरी किए हुए हम लोग डायरेक्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। एक नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हरित क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। हरित क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो खदान उत्पादन से संबंधित है। हरित क्रांति जो है वो आपको खदान उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दो नंबर कह रहा है कि श्वेत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। श्वेत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। श्वेत क्रांति जो है वो आपको दुग्ध उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन तीन नंबर कह रहा है कि नीली क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। नीली क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। नीली क्रांति जो है वो आपको मत्स्य उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपको चार नंबर कह रहा है कि भूरी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। भूरी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। भूरी क्रांति जो है वो आपको उर्वरक उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि रजत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। रजत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो अंडा उत्पादन से संबंधित है। रजत क्रांति जो है वो आपको अंडा उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। पीली क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। पीली क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो तिलहन उत्पादन से संबंधित है। पीली क्रांति जो है वो आपको तिलहन उत्पादन से संबंधित है। पीली क्रांति जो है वो आपको तिलहन उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। कृष्ण क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है। कृष्ण क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो बायोडीजल उत्पादन से संबंधित है। कृष्ण क्रांति जो है वो आपको बायोडीजल से बायोडीजल उत्पादन से संबंधित है। कृष्ण क्रांति जो है वो आपको बायोडीजल उत्पादन से संबंधित है। ओके दोस्तों, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं कि क्वेश्चन आपको अच्छे से समझ में आ रहा है।
दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि वीडियो आपको कैसे लगी। दोस्तों अभी तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए। दोस्तों अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि लाल क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? लाल क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो टमाटर और मांस उत्पादन के से संबंधित है। लाल क्रांति जो है वो आपको टमाटर और मांस उत्पादन से संबंधित है। लाल क्रांति जो है वो टमाटर और मांस उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गुलाबी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? गुलाबी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो झींगा मछली उत्पादन से संबंधित है। गुलाबी क्रांति जो है वो आपको झींगा मछली उत्पादन से संबंधित है। गुलाबी क्रांति जो है वो आपको झींगा मछली उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। बादामी क्रांति किससे संबंधित है? बादामी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो मसाला उत्पादन से संबंधित है। बादामी क्रांति जो है वो आपको मसाला उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सुनहरी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? सुनहरी क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो फल उत्पादन से संबंधित है। सुनहरी क्रांति जो है वो आपको फल उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपको कह रहा है कि अमृत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? अमृत क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो नदी जोड़ो परियोजनाएं से संबंधित है। अमृत क्रांति जो है वो आपको नदी जोड़ो परियोजनाएं से संबंधित है। अमृत क्रांति जो है वो आपको नदी जोड़ो परियोजनाएं से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। गोल क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? गोल क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो आलू उत्पादन से संबंधित है। गोल क्रांति जो है वो आपको आलू उत्पादन से संबंधित है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। स्वर्ण क्रांति जो है वो आपको किससे संबंधित है? तो बागवानी से संबंधित है। स्वर्ण क्रांति जो है वो आपको बागवानी से संबंधित है। स्वर्ण क्रांति जो है वो आपको बागवानी से संबंधित है। ओके दोस्तों, इतना क्वेश्चन था। मैं उम्मीद करता हूं कि सारा क्वेश्चन आपको याद हो गया होगा।
दोस्तों, अगर आपको सारा क्वेश्चन याद नहीं हुआ है तो आप इस वीडियो को फिर से देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। आपके एग्जाम में इस वीडियो से सेम टू सेम सवाल देखने को मिलेगा, तो आप वीडियो को पूरा देखिए, आपके लिए एक एक सवाल इम्पोर्टेंट है। ओके, आपसे मैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे मिलता हूँ। तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय दोस्तों।